हाई गाईज, आम दर्शन, न्यान दर्शन चानल मदे आपला हर दिक सोगत, आज आपन बगना रहोत रेसिदेंशल स्टेटस, त्यागोधर अमच़ न्यान दर्शन चानल लाज लाइक करा, शेर करा, सब्स्रेब करा, प्रत्यक वीडियो संपूर्ण बगा, तरचला सुरु क प्रत्यक ढच्छय कैरेते लाइक सब्सक्राई बगा, त्याएक। छाएक टाच्ट चार्शन बगना हर दिक सब्सक्राण सब्सक्राईब करा जिकर धिएचे नंद नह से हईल्टकर क्लें गनार्स अजिक्म पा peppानं करा अनुड अग्रेर किया के दिक सिदेंशल स्व cohesive हर आ मग income tax जो taxpayer आशतो त्याचा मदे तीन कैटिगरी आपन ठरोत आशतो त्या तीन कैटिगरी वरन आपन त्याचा income tax ठरोत आशतो में त्या तीन कैटिगरी बागा पहलिया है residential and ordinary resident, दुसरिया है resident but not ordinary resident and तीसरिया है non resident मग resident मंज़काए, non-resident मंज़काए, आणी resident but not ordinary resident मंज़काए, यह आपन सम्जुन गेवियाद, तो आदी आपन बगुयाद non-resident काशला मनेच, बगा, stay in India for 182 days or more during the previous year, तो माक्चा वर्षी, आपल्या भारत देशाद 122 दिवस किवा तेचे पेक्षा जासत दिवस आसेल, तो तेला आपन resident मनुया, आणी 122 दिवसाचा कमी दिवस आसेल, तो तेला आपन non-resident मनुशक्तो, पन तेचे मदे पन तेला एक कंसेशन दिलले आसत, मग तो 122 दिवस पू तो 352 दिवस हाँ भारत देशाद 122 दिवस आसला पाईजे, तो resident आसो शक्तो, आणी या दोनी कंडिशन तेने पूर्ण केले नस्तिल, मंजे तो माक्चा वर्षी 60 दिवस पन भारत देशाद 122 दिवस भारत देशाद 122 दिवस आसला पाईजे, तो तेला आपन non-resident आसा मन मनुशक्तो, मग हेजाल non-resident, मं resident काशला मनाचा, तर तो 122 दिवस माक्चा वर्षी 102 दिवस भारत देशाद 122 दिवस आसला पाईजे, तो तेला आपन resident मनुशक्तो, पन resident चे पुन्ना दोन प्राकर पड़तात, मत्य बगुयात, बगा resident in India at least in any two previous year out of 10 previous, preceding the relevant previous year, मग माक्च 10 वर्षाद, तो 2 वर्ष भारत देशाद असला पाईजे, आनि माक्चा 7 वर्षाद, तो 372 दिवस भारत देशाद असला पाईजे, तो तेला आपन resident and ordinary resident असला मनुशक्तो, पन तो माक्चा 10 वर्षाद 2 वर्ष नसला आनि माक्चा 7 वर्षाद 372 दिवस भारत देशाद नस मा त्याचा मदे परत इंडियुजोल चे वेगवेगड़े प्रकर आहेद आनी फर्म चे वेगड़े प्रकर आहेद मा इंडियुजोल क्यों हां हिंदु अंडिवाइड़ फैमिल आसेल त्याचा मदे रेसेडेंट आसुशकतो आनी नौन रेसेडेंट आसुशकतो पन त्याचा मदे दोन प्राकर बगितले, resident मदे, resident and ordinarily resident, आनी दुसरा प्राकर है resident but not ordinarily resident. पन इंडिवेज़ल किवा है एचिवी अप नसल मंझे हिंदू आण डिवाइड़ फैमिल नसल तीजर फर्म आसल तर फर्म आसल किवा कंपने आसल तर त्याचा मदे फक्त दोन प्राकर पड़तात, resident आनी नौन रेसेडेंट मंझे बगा इंडिवेज़ल आनी हचिवी अप आ resident and non-resident. The residential status of an ASAC must be ascertained with reference to each previous year. मग त्या आसेसीचा करदात्याचा residential status काशावर्न ठरता, त्याचा माक्चा वर्षावर्न संदर्बा वर्न त्याचा residential status ठरतास्त, त्याचा तो कोठे रातो है आपन माक्चा वर्षावर्न ठरू शकता. मित्रावनों, I hope तुम्हाला हा वीडियो समझला असेल. मित्रावनों, हा वीडियो लाइक करा, शेर करा, आनी अमचा ध्नादर्शन चानल ला सब्सक्रेब करा. धन्यवाद, थैंक्स फो रोचिंग.